राधे राधे मित्रो स्वागत है आपका जोतिश धर्म चैनल पर आज के वीडियो में हम बताएंगे शुक्र के राशी परिवर्तन के बारे में शुक्र कुंडली के बहुत ही मजबूत ग्रहें शुक्र के प्रभाव से ही व्यक्ती को भौतिक सुख सुविधाओं का आनंद मिलता है यदि व्यक्ती की कुंडली में शुक्र अच्छी स्थिती में हो तो व्यक्ती के मान सम्मान में व्रिद्धी होती है धन की स्थिती बहतर होती है जातक के व्यक्तित्व में निखार आता है सुख और सुविधाओं के देने वाले ग्रह शुक्र का साथ जुलाई को राशी परिवर्तन होने वाला है शुक्र का गोचर करक राशी में रविवार को सुबह चार बचकर 49 मिनट पर होगा और यह ग्रह करक राशी में 31 जुलाई को दोपहर 2 बचकर 40 मिनट तक रहेगा उसके बाद से वह फिर राशी परिवर्तन करके सिह में प्रवेश करेगा आईए जानते हैं कि वो कौन सी राशियां हैं जिन पर शुक्र होंगे महरवान विशब राशी नौकरी में प्रमोशन और वेतन वृध्धी हो सकती है व्यापार में धन लाब होगा आर्थिक स्थिती में सुधार होगा जीवन साथी के साथ संबंध मधुर होंगे विद्यार्थी वर्ग को सफलता मिलेगी स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा मिथुन राशी आपको शुक्र का परिवर्तन बहुत अच्छा फल देगा नौकरी व्यापार में धन लाब के अवसर आएंगे पारिवारिक जीवन आनंद में रहेगा संतान पक्ष से शुब समाचार की प्राप्ती होगी विद्यार्थी वर्ग को प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता मिल सकती है धन संचय करने का अच्छा समय है परिवार में कोई मांगलिक कार्य हो सकता है कन्या राशी कार्यस्थल पर आपके काम की प्रशंसा होगी नौकरी में अधिकारियों का सहयोग मिलेगा व्यापार में धन का निवेश लाबकारी रहेगा समाज में मान सम्मान की प्राप्ती होगी विद्यार्थियों को सफलता मिलेगी विदेश संबंधी कार्य में सफलता मिलेगी तुला राशी आत्मविश्वास में वृध्धी होगी नौकरी में प्रमोशन हो सकता है रुका हुआ धन वापस मिल सकता है विद्यार्थी को विदेश में पढ़ाई के अफसर मिलेंगे प्रेम संबंध मधुर होंगे परिवार में कोई धार्मिक कार्य हो सकता है शुक्र आपकी भौतिक सुख सुविधा में व्रिध्धी करेंगे मकर राशी नौकरी व्यापार से धन लाब होगा आर्थिक स्थिती बहतर रहेगी मकान या नया वाहन खरीदने के योग बन रहे हैं पैतरक संपत्ती से धन लाब होगा भाई बहन के साथ संबंध मधुर रहेंगे स्वास्थ्य की चिंता करने की आवश्शक्ता नहीं है जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जा सकते हैं ये थी कुछ विशेश राशिया जिन पर शुक्र का बहुत अच्छा प्रभाव रहेगा और सभी राशियों पर शुक्र का मिला जुला प्रभाव रहेगा आईए अब बताते हैं कुछ उपाय जिनको करके आप अपने लिए भी इस परिवर्तन को शुभ बना सकते हैं उपाय दुर्गा चालिसा का पाठ करें लक्षमी जी के मंत्रों का जाप करें लक्षमी जी को लाल रंग का पुश्प अर्पित करें कन्याओं को खीर का प्रसाद दें तो आप भी कीजिए ये उपाय जोतिश और धर्म से जुड़े विडियो देखने के लिए जोतिश धर्म चैनल को सब्सक्राइब करें और विडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें राधे राधे